Hello students, welcome to my channel. और आज हम स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट से। यहाँ पर मैंने लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स और फोटोसिस्टम फर्स्ट और सेकंड के रिएक्शन सेंटर्स के बारे में बताया था। तो जो यहाँ पर जो रिएक्शन सेंटर होता है, रिएक्शन सेंटर एक क्लोरोफिल ए का मॉलिक्यूल होता है, क्योंकि क्लोरोफिल ए जो होता है वो यूनिवर्सल है। तो प्लांट्स, एल्गी या बैक्टीरिया हर एक के अंदर क्लोरोफिल ए पाया जाएगा। तो जो रिएक्शन सेंटर होगा वो क्लोरोफिल ए का जो एक मॉलिक्यूल होगा उससे बना होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हम डिस्कशन करेंगे वो करेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट के ऊपर। तो देखिए, जो फोटो सिस्टम्स होते हैं उनके अंदर जैसे हमने यहाँ पर पढ़ा था कि फोटो सिस्टम फर्स्ट जो होता है वो 700 नैनोमीटर की वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करता है, जबकि फोटो सिस्टम सेकंड जो होता है वो 680 नैनोमीटर की वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। तो क्या होता है कि उससे जैसे ही लाइट एब्जॉर्ब होगी तो जो इलेक्ट्रॉन होगा वो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, ठीक है। जो मतलब ये आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, तो वो अपना जो एटॉमिक न्यूक्लियस होगा उससे वो थोड़ा दूर दूर वाले ऑर्बिट्स के अंदर वो चला जाएगा, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन निकला है अब वो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू मूव करेगा और फिर एनर्जी जनरेट करेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स है, इस पर जैसे ही लाइट पड़ेगी तो जो इलेक्ट्रॉन होगा वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन असेप्टर होगा वो उसको एक्सेप्ट कर लेगा। इसके बाद ये फोटोसिस्टम सेकंड की बात हो रही है, तो फोटोसिस्टम सेकंड का जो रिएक्शन सेंटर होता है वो होगा 680 नैनोमीटर। इसके बाद ये जो इलेक्ट्रॉन होगा वो किसी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू फोटोसिस्टम फर्स्ट के अंदर एंटर करेगा एंड फाइनली यहाँ पर NADPH की फॉर्मेशन होगी, मतलब NADP प्लस जो होगा वो रिड्यूस हो जाएगा and it will form the NADPH molecule. तो ये वाली जो प्रोसेस है वो कहलाती है जेड स्कीम, क्योंकि देखिए ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ चला, फिर यहाँ यहाँ आया और फिर यहाँ से एक्साइट होकर यहाँ, तो ये जेड शेप बना रहा है, इसलिए इसको जेड स्कीम बोलते हैं। और कभी पूछा जाए कि जेड स्कीम जो होती है उसका फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है, तो N A D P H जो होता है वो इसका फाइनल प्रोडक्ट होता है, मतलब एटीपी सिंथेसिस होगी यहाँ पर और N A D P H formation होगी during the Z scheme. Z scheme जो होगी वो नॉन cyclic photophosphorylation कहलाती है, क्योंकि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ है वो नॉन साइक्लिक वे में चलता है और कभी वापस नहीं आता।
इसके अंदर फोटोसिस्टम सेकंड और फोटोसिस्टम फ़र्स्ट दोनों ही इन्वॉल्व होते हैं। पहले फोटोसिस्टम सेकंड आता है, उसके बाद फोटोसिस्टम फ़र्स्ट आता है। ठीक है, अब देखिए आगे क्या होता है। जो सबसे पहली जो प्रोसेस होती है फोटोसिंथेसिस में वो स्प्लिटिंग ऑफ़ वाटर होती है। तो जैसे ही लाइट पड़ती है वाटर के मॉलिक्यूल पर तो वाटर का मॉलिक्यूल जो होगा वो four hydrogen ions plus oxygen और प्लस फोर इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस करेगा। ये ऑक्सीजन जो होगी वो बाई प्रोडक्ट की फॉर्म में निकल जाती है, जबकि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और हाइड्रोजन जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन तो चले जाएँगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में और हाइड्रोजन जो होंगे वो केमी ऑस्मोसिस हाइपोथेसिस में चले जाएँगे और एटीपी सिंथेसाइज करवाएँगे। ठीक है? तो देखिए, यहाँ पर इन्होंने ये डिफरेंस दे रखा है साइक्लिक और नॉन साइक्लिक photophosphorylation का। तो ये जो था, ये नॉन साइक्लिक photophosphorylation होगा जिसमें दोनों फोटोसिस्टम्स इन्वॉल्व होंगे, जबकि जो साइक्लिक photophosphorylation होगा उसमें सिर्फ़ आपका फोटोसिस्टम जो फ़र्स्ट होगा वो ही इन्वॉल्व होता है। यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही लाइट पड़ती है लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स पर, तो जो इलेक्ट्रॉन होगा वो एक्साइटेड स्टेट में जाएगा। उसके बाद ये सीक्वेंस वाइज ये वापस वहीं पर आ जाएगा जहाँ से ये गया था। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होगा वो साइक्लिक वे में फ्लो करता है, इसलिए इसको साइक्लिक photophosphorylation बोलते हैं। जबकि जो जेड स्कीम है उसको नॉन साइक्लिक photophosphorylation बोलते हैं। ओके, यहाँ पर दोनों फोटोसिस्टम्स इन्वॉल्व होते हैं, जबकि यहाँ पर ओनली फोटोसिस्टम फ़र्स्ट जो होगा वो इन्वॉल्व होगा। पी सेवन हंड्रेड जो होगा उस पर जो क्लोरोफिल होगा वो वाटर जो वाटर स्प्लिटिंग करेगा और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो होगा वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर जो फाइनल प्रोडक्ट होता है वो एटीपी बनती है। यहाँ पर एटीपी और एनएडीपीएच दोनों ही बनते थे। ठीक है, इसके बाद अब जो मेन है ये समझने का है केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस। तो जो केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस है वो क्या कहता है, देखिए हमने पढ़ा था, ये मैं बता देती हूँ एक बार, ये वाला स्ट्रक्चर। तो देखिए यहाँ पर जो ये एक स्टैक होगा, एक एक को बोलते हैं थाइलाकोइड, और जब ये थाइलाकोइड बहुत सारे एक दूसरे के ऊपर अरेंज हो जाते हैं तो इस कंप्लीट स्ट्रक्चर को बोलते हैं ग्रेना। तो ये जो केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस है वो थाइलाकोइड के अंदर होगा। ठीक है, तो देखिए थाइलाकोइड के अंदर क्या होता है। यहाँ पे इन्होंने ये बहुत ही सुंदर डायग्राम बना रखा है इसका, ये यहाँ से समझ आ जाएगा पूरा। तो देखिए ये है आपका थाइलाकोइड, ये थाइलाकोइड की मेम्ब्रेन है रेड कलर से जो बना रखी है। बाहर इसके होगा स्ट्रोमा, ये स्ट्रोमा दिखा रखा है इन्होंने, और जो इसका अंदर वाला पार्ट होता है उसको बोलते हैं ल्यूमेन। ठीक है, क्या होता है यहाँ पर प्रोटॉन ग्रेडियंट बन जाता है, क्योंकि यहाँ पर तीन प्रोसेसेस एक साथ हो रही हैं। जैसे सबसे पहले स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, इसकी वजह से जो हाइड्रोजन आयंस होंगे वो एक्यूमुलेट हो जाएँगे। दूसरा यहाँ पर बता रखा है जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है, देखिए यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो होगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर जेड स्कीम बनेगी। तो जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्टर सिस्टम होता है उसमें इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, जैसे इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होगा, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होगा तो ये अपनी हायर ऑर्बिट स्टेट में चला जाएगा। तो जो इलेक्ट्रॉन होगा वो किसी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास, इलेक्ट्रॉन डोनर के पास ना जाकर, इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास ना जाकर किसी हाइड्रोजन कैरियर के पास चला जाएगा। और जैसे ही हाइड्रोजन कैरियर के पास जाएगा तो जो हाइड्रोजन आयंस होंगे वो जो हाइड्रोजन आयंस होंगे अब वो अंदर आने स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है। तो पहली प्रोसेस ये थी जिसकी वजह से हाइड्रोजन आयंस ल्यूमेन के अंदर एक्यूमुलेट हो रहे हैं। दूसरी ये वाली प्रोसेस है कि जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हो रहा है वो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो इलेक्ट्रॉन, जो ट्रांसपोर्टर होता है या इलेक्ट्रॉन कैरियर जो होता है उसके पास ना जाकर किसी हाइड्रोजन कैरियर के पास जाएगा, जिसकी वजह से जैसे ही इलेक्ट्रॉन मूव करेगा वैसे ही हाइड्रोजन जो होगा वो अंदर आ जाएगा, ठीक है। तीसरी बात यहाँ पर जो N A D P plus होती है, N A D P plus वो रिड्यूस हो जाती है N A D P H plus hydrogen ions. तो इसकी वजह से भी जो हाइड्रोजन आयंस होंगे वो अंदर आने स्टार्ट हो जाएँगे, क्योंकि जो N A D P reductase enzyme होता है वो स्ट्रोमा की तरफ होगा। N A D P reductase enzyme यहाँ होगा तो वो एन ए डी पी को रिड्यूस कर देगा, तो हाइड्रोजन आयंस यहाँ बढ़ जाएँगे और ये अंदर की तरफ चलने लगेंगे ड्यू टू फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। अब यहाँ पर हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो गई है, यहाँ पर हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन कम है। यहाँ इन्होंने लिख रखा है लो हाइड्रोजन, यहाँ पर लिख रखा है हाई हाइड्रोजन। तो अगर यहाँ पर दोनों तरफ हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन में डिफरेंस है तो यहाँ पर एक पोटेंशियल ग्रेडियंट जनरेट हो जाता है, जिसकी वजह से जो F naught F one particle होते हैं, ये इसका एफ नोट पार्टिकल है और ये एफ वन पार्टिकल है। तो F naught F one particle जो होंगे एटीपी सिंथेज एंजाइम के, उनके थ्रू ये हाइड्रोजन जो होंगे वो बाहर आने स्टार्ट हो जाएँगे। और जैसे ही ये बाहर आएँगे तो देखिए ये जो एफ नोट पार्टिकल होता है ये तो मेम्ब्रेन के अंदर होता है, तो ये प्रोटीन होगा जो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन को अलाउ करेगा और ये कैरियर प्रोटीन की तरह एक्ट करेगा। जबकि जो एफ वन पार्टिकल होता है उसके थ्रू एडीपी जो होगी वो एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगी by the transport of hydrogen ions, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए था यहाँ पर, हमें एटीपी फॉर्मेशन होनी थी, तो ये एटीपी फॉर्मेशन हो जाएगी due to ATP synthase enzyme.
ठीक है, हमें ध्यान क्या रखना है कि जो हाइड्रोजन की आयंस की कॉन्सेंट्रेशन है वो डिफरेंट है यहाँ पर। अंदर जो होगी हाइड्रोजन की कॉन्सेंट्रेशन कम है, सॉरी ज़्यादा है, बढ़ती जा रही है, जबकि यहाँ पर हाइड्रोजन की कॉन्सेंट्रेशन कम है स्ट्रोमा के अंदर, तो जो हाइड्रोजन ग्रेडियंट होगा वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पर हाई, यहाँ पर लो, तो हाइड्रोजन ग्रेडियंट इनिशिएट होने की वजह से जो हाइड्रोजन्स होंगे वो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के थ्रू इस एटीपी सिंथेज एंजाइम से बाहर की तरफ चलने लगेंगे हाइड्रोजन आयंस, और एटीपी जो होगी वो सिंथेसाइज हो जाएगी क्योंकि इसकी स्ट्रक्चर जो होगी वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने यही बात बता रखी है कि जो केमी ऑस्मोसिस होती है उसमें एक मेम्ब्रेन चाहिए होती है। मेम्ब्रेन ये रही आपकी मेम्ब्रेन, थाइलाकोइड मेम्ब्रेन। एक प्रोटॉन पंप चाहिए होता है, ये प्रोटॉन पंप है। एक प्रोटीन ग्रेडियंट, एक प्रोटॉन ग्रेडियंट चाहिए होता है, तो यहाँ पर हाई प्रोटॉन है, यहाँ पर बाहर लो प्रोटॉन है, तो प्रोटॉन ग्रेडियंट बन गया। और एक एटीपी सिंथेज, एक एटीपी सिंथेज ये रहा। ठीक है, एटीपी सिंथेज, एक प्रोटॉन ग्रेडियंट जो क्रिएट हो रहा है वो, दूसरा प्रोटॉन पंप जो प्रोटॉन की पंपिंग करेगा अंदर की तरफ, और एक होगी आपकी मेम्ब्रेन। तो ये चारों चीजें मिलकर आपका केमी ऑस्मोटिक जो हाइपोथेसिस है उसको सॉल्व करती हैं, उसको प्रूव करती हैं। ठीक है, तो क्या होता है कि जो NADPH होता है, जब इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है तो जो NADPH बनता है उससे, उसके लिए एटीपी जो होगी वो इमीडिएटली यूज हो जाएगी। ठीक है, जैसे ही एटीपी यूज हो जी होगी वैसे ही जो कार्बन डाइऑक्साइड होगी वो फिक्स हो जाएगी और किसी शुगर या ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, अब नेक्स्ट आएगा इसमें कि जो आपकी एटीपी और NADPH होते हैं वो कहाँ पर यूज होते हैं। तो जो एटीपी और NADPH बने हैं ड्यूरिंग द लाइट रिएक्शन, अब वो जाकर यूज होने हैं कहाँ पर, डार्क रिएक्शन में। डार्क रिएक्शन में आ, क्या होता है कि उसको लाइट की रिक्वायर रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन लाइट डिपेंडेंट जो प्रोडक्ट बने हैं एटीपी और NADPH उनकी ज़रूरत होगी। ठीक है, तो यहाँ पर जो जो एटीपी और NADPH का यूज हो रहा है उसकी वजह से जो आ, क्या होती है आपके जो फूड बन रहा है उसी प्रोसेस को बोलते हैं बायोसिंथेटिक फेज। ठीक है, बायोसिंथेटिक फेज का मतलब क्या होता है कि एटीपी और NADPH की की वजह से जो फूड फॉर्मेशन हो रही है या जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बन रहे हैं, जो शुगर फॉर्मेशन हो रही है, वो होता है बायोसिंथेटिक फेज ऑफ फोटोसिंथेसिस। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है कि ये इन्होंने बता रखा है कि जो डार्क रिएक्शन होती है, हम ये कहते हैं कि भाई डार्क रिएक्शन के लिए लाइट जरूरी नहीं होती, लेकिन ये एक मिसनोमर है। यहाँ पर जो लाइट होगी वो चाहिए होती है, मतलब लाइट डिपेंडेंट जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो तो चाहिए। अगर लाइट डिपेंडेंट जो लाइट के जो प्रोडक्ट हैं, लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट एटीपी और एनएडीपीएच, अगर वो नहीं बने तो जो डार्क रिएक्शन है वो कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकती। ठीक है, यहाँ पर जो हमारे पास एक थे मेलविन कैल्विन, उन्होंने कैल्विन साइकिल दी थी, या इसको सी थ्री साइकिल भी बोलते हैं, C three C three cycle भी बोलते हैं इसको, क्योंकि इसमें जो स्टेबल प्रोडक्ट होता है वो तीन कार्बन कंपाउंड वाला बनता है, इसलिए इसको सी थ्री साइकिल बोलते हैं। ठीक है, अब हाँ, तो यहाँ पर जो सी थ्री जो साइकिल थी उसके अंदर थ्री, देखिए सी थ्री साइकिल को कैल्विन साइकिल बोलते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट प्रोडक्ट होगा वो तीन कार्बन कंपाउंड वाला होता है, जबकि सी फोर में सी फोर में चार कार्बन कंपाउंड वाला बनते हैं, बनता है प्रोडक्ट स्टेबल कंपाउंड, और इसको बोलते हैं ऑक्सैलो एसिटिक एसिड साइकिल या सी फोर पाथवे। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है और यहाँ पर फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनता है, इसको हम पी जी ए से डिनोट करते हैं। और सी फोर जो साइकिल होती है उसके अंदर बनता है आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। ठीक है, तो अब हम आगे यहाँ पर पढ़ेंगे जो प्राइमरी एक्सेप्टर है कार्बन डाइऑक्साइड का, वो कौन होता है। तो देखिए जो आपकी सी थ्री साइकिल होती है, यहाँ पर जो मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन होना है, तो यहाँ पर जो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है, ये अभी मैंने बताया फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो होगा सी थ्री साइकिल के दौरान बनता है और ये मतलब तीन कार्बन का मोस्ट स्टेबल कंपाउंड होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, अब ये कैल्विन साइकिल के बारे में बताएँगे, तो कैल्विन साइकिल हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ताकि आपको अपनी जो ये जो साइकिल्स हैं सी थ्री सी फोर और एक और आएगी सी टू साइकिल, जिसको फोटो ऑक्सीडेशन बोलते हैं या फोटो रेस्पिरेशन बोलते हैं, उसको ऑक्सीडेटिव लॉस भी बोलते हैं। ठीक है, फोटो वो फोटो रेस्पिरेटरी लॉस के अंदर आती है। ठीक है, तो हम ये तीनों साइकिल जो होंगी वो अपनी अगली वीडियो में करेंगे, तब तक आप अपना यहाँ तक कर लीजिए। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। ओके बाय, तब तक आप अपनी यहाँ तक स्टडीज़ कर लीजिए और अपनी एनसीईआरटी को अच्छे से लाइन टू लाइन पढ़िए, तभी आपको कुछ समझ में आएगा, अदरवाइज सब भूल जाएगा। Okay, thank you.